अस्सलाम अलेकम गाईज वेलकम टू आइनधर वीडियो जो जी मास्ट तो दुस्तों कैसे हैं हम सब तो यहां पर आज का वीडियो जो है वो काफी ज्यदा इंट्रस्टिंग होने वाला है टेकनो लॉंच करने जा रहे हैं अपनी एक फ्लैक्शिप डिवाइस पाकिस्तान मे करने तेकनो पार्टेकनो ने अपना डिवाइस है वह आधर इनफीनिक्स SI पोर के लाउंचिंग के बाद किया है है यहां पर टेकनो लाउंच कने जाा रहे है कि यह हमारी तरफ से टेक्नो वालों की तरफ से एक flagship device होने माला है अब यहाँ पर दोस्तों चलिए हम बात करते हैं आज की इस वीडियो में टेक्नो की flagship device के बारे में कि flagship device में टेक्नो हमें कौन से features प्रवाइड कर रहे हैं और कैसा price segment प्रवाइड कर रहे है यहाँ पर टेक्नो कहारा है कि हम आपको Helio P35 का chipset प्रवाइड करने है 6GB RAM है, 128GB memory है, 48MP का back camera है 32MP का front camera है और साथ ही में 5000mAh की बैटरी है और यह टेक्नो की तरफ से एक flagship device होने वाला है जबके इसकी प्राइस है पाकिस्तानी मार्केट में वो होने वाली है 37,000 पर यहाँ पर जो Infinix ने हमें price segment दिया है वो दिया है 24,000 पर जिसमें हमें 48MP का back camera है entire 2MP का front camera दिया है लेकिन यहाँ पर जो Infinix है उसने हमें 4GB RAM N64GB का memory variant प्रोवाइड गया है अब इसके मगाबले में टेक्नो ने सोचा कि हम अपनी फ्लैक्शिप डिवाइस इंट्रीउस करते हैं जिसके हम price इतनी रखेंगे शाहिद Infinix भी ऐसा ही करें लेकर Infinix ने ऐसा नहीं किया Infinix ने एक budgetable segment में अपना smartphone जो है वो इंट्रीउस किया और launch भी कर दिया है अब यहांपर टेक्नो जैसे कह रहा है यह flagship डिवाइस होने वाला है पाकिस्तान में मेरे हसाब से इस price tag में पाकिस्तान में जो है वीवो ऐसी company है और भी बहुत सरी companies ऐसी है जो हमें 8GB RAM परवाइड करती है लेकर टेक्नो यह सौच रहा है कि वो इसकी कम्यावी इतनी ज्यादा हो चुकी है कि अब लोग इसका यह flagship डिवाइस परचेस करेंगे जो कि बिल्कुल नार्मल सा डिवाइस है जिसमें हमें सिर्फ 6GB RAM और 48 MP का कैमरा परवाइड कर रहे हैं और साथ में हमें फ्रांट में पावल सेल्फी कैमरा परवाइड कर रहे हैं जिसकी प्राइस उन्हें रखी है 37-38,000 अब यहां पर यह तो पहले ही सबको पता है एक फ्राप डिवाइस होने वाला है पाकिस्तान में जिसको कोई परवाइस नहीं करेगा अब हम बात करें इसकी पाकिस्तानी प्राइस क्या होनी चाहिए तो यहां पर पाकिस्तान में टेक्नो कैमन 15 प्रो की प्राइस होनी चाहिए बहुत जरी ऐसी कंपनीज हैं जो हमें 8GB RAM पर वाइड करनी है थोड़े सी प्राइस यहां पर जएदा है वीवो के तरफ से वो हमें 8GB RAM पर वाइड कर रहा है S1 Pro में काफी जबरतास हाट सेलिंग माडल में रहा है वीवो का S1 Pro अब यहां पर कैमन 15 Pro में पते नहीं इसी क्या खास बात है लोग इसको परचेस करने पर इतने मजबूर हो जाएंगी कि कैमन वालों ने सोरी टेक्नो वालों ने अपने इस कैमन सीरीज में इसको एक फ्लैग्शिप डिवाइस का है और यहां पर इस डिवाइस का कीमत इतना ज़्यदा रख है आप यहां पर दोस्तों किया आप इसको परचेस करेंगे या नहीं करेंगे मुझे कमन बाक्स में ज़रूर बताएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में अब तक के लिए लाफिज चांगों जुरूर सबस्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी दबा दें